Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए चैप्टर थर्ड का MCQ लेके आई हूँ, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का आंसर है वो आज हम लोग यहाँ पे करेंगे। और मैं कोशिश करूँगी कि वीडियोस भी जल्दी अपलोड हो सके, चूँकि मैं अभी आउट ऑफ स्टेशन हूँ इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है मुझे भी। तो मैं MCQ आप लोगों के लिए तैयार किया है, वो आप देख सकते हैं, आपको ज़्यादा इससे आसानी होगा और भी स्टडी करने में। और कुछ भी प्रॉब्लम होने से आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है क्या कि किस पौधे से रेसेप्रिन प्राप्त होता है? तो जो राइट आंसर होगा वो है रावलफिया। और किस अंग में ग्लोमेरुलस पाया जाता है? राइट आंसर होगा किडनी। सिनकोना नामक पौधे से कौन सा अल्कलॉइड प्राप्त होता है? तो कुनीन या क्यूनीन कहा जा सकता है, जिसका राइट आंसर है। किडनी का मुख्य कार्य क्या है? किडनी का मुख्य कार्य है उत्सर्जन। वृक्क नलिका पाई जाती है, वृक्क नलिका पाई जाती है किडनी में। केचुआ का उत्सर्जी अंग क्या कहलाता है? नेफ्रेडिया। मनुष्य के रक्तचाप को कम करने के लिए कौन सा एल्कलॉइड उपयोगी होता है? तो रिसेप्रिन जिसको कहा जाता है। और निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी का उत्सर्जी पदार्थ है? तो वो है यूरिया। क्रेब्स चक्र क्या होता है? क्रेब्स चक्र का संबंध किससे होता है? तो वो है ऑक्सी श्वसन से। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशहीन अवस्था संगठित होती है, दिन में ही होती है, हम लोग जानते हैं ना, dark phase light phase. Oxygen gas निष्कासित होती है, ऑक्सीजन गैस किस किस प्रोसेस में आ, हमें मिलता है? तो वो है प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निर्मित ग्लूकोज की ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? तो वो है एच टू ओ। हम लोग जानते हैं कि जब क्लोरोप्लास्ट के ऊपर जब सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो वो फोटोलाइसिस ऑफ वाटर के जरिए हाइड्रोजन आयन में बदल के फिर ओ एच आयन को, और उसके बाद से फिर वो दोनों जुड़ के O H O H ion जुड़ के ऑक्सीजन गैस को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है कि ऊर्जा उन्मोचन के लिए सबसे महत्वपूर्ण विधि क्या है? तो ऊर्जा उन्मोचन के लिए सबसे महत्वपूर्ण विधि है श्वसन। टिड्डा का श्वसन अंग क्या होता है? ट्रेकिया। और सहायक श्वसन अंग किसमें पाया जाता है? तो वो है कवई मछली में। कोशिका के अंदर ऊर्जा युक्त रासायनिक पदार्थ क्या होता है? तो राइट आंसर होगा एटीपी। ठीक है। वेल का श्वसन अंग क्या है? फेफड़ा, लंग्स जिसको कहते हैं। सूर्य के प्रकाश में मनुष्य के शरीर में किस विटामिन का संश्लेषण हो सकता है? तो विटामिन डी है। जल में घुलनशील विटामिन होता है विटामिन सी। पित्त स्रावित होता है किससे? यकृत से, हम लोग सभी जानते हैं। स्कर्वी रोग, स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी से। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल स्रावित होता है अमाशय से। और किस विटामिन की कमी से बच्चों में सुखंडी रोग होता है? विटामिन डी की कमी से। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
ऊर्जा उत्पन्न नहीं करता है इस प्रकार का एक भोजन का अवयव क्या है? तो वो है विटामिन। लाल लाल रक्त कणिकाएँ को क्या कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है। डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य है बैक्टीरिया को मारना। लसिका रक्त में वापस किसके द्वारा आता है? सीरा के द्वारा वापस आता है। पौधों में भोज्य पदार्थ का स्थानांतरण किसके, किस क्रिया के द्वारा होता है? तो वो है फ्लोएम के द्वारा होता है। एंटीजन ए और बी पाए जाते हैं, जिनका ब्लड ग्रुप होता है ए बी, उनमें एंटीजन ए और बी पाए जाते हैं, ठीक है। हेपरिन के निर्माण में सहायता करती है प्लाज्मा। हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है झींगा मछली में। एक सामान्य स्वस्थ व्यक्ति की हृदय की धड़कन कितनी होती है? 72 टाइम्स, यानी 72 बार्स, बार जिसको कहा गया है। किस प्राणी के रक्त में हीमोसाइनिन पाया जाता है? तो झींगा मछली के ब्लड में हीमोसाइनिन पाया जाता है, ठीक है। और किस किस प्राणी के रक्त में हीमोसाइनिन पाया जाता है? तो राइट आंसर होगा झींगा। खुला परिवहन तंत्र में नहीं पाया जाता है, हीमोसिल में नहीं पाया जाता है। और ओ वर्ग के रक्त में एग्लूटिनोजेन नहीं रहता है। राइट आंसर ये होगा एग्लूटिनोजेन नहीं रहता है। और निम्नलिखित में से किन प्राणियों की जोड़ी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है? तो राइट आंसर होगा सी, मनुष्य और केंचुआ। वाष्पोत्सर्जन की दर में वृद्धि होती है, किसके कारण वाष्पोत्सर्जन की दर में वृद्धि होती है? तो राइट आंसर होगा वायु में जल कण की कमी के कारण वाष्पोत्सर्जन में, वाष्पोत्सर्जन की दर में वृद्धि होती है। तो इस तरह से हमने आज MCQ कंप्लीट किया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे फिलअप्स के साथ और वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन के साथ, और उसके बाद हम लोग शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। तो आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहिए, कीप वॉचिंग और अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you और फिर मिलते हैं, बाय बाय।